Hello everyone, welcome back to MedicalMantra's official YouTube channel. This is Om. आए दिन हम हम लोगों को काफ़ी कॉल्स आ रही हैं, फ़ोन्स आते हैं कैंडिडेट्स के, बच्चों के साथ चारों तरफ से बच्चे पूछते हैं कि सर MCC की काउंसलिंग कब चालू हो रही है, डिले क्यों हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है। वेल, uh, well, इस बारे में एज सच MCC की तरफ से जो मेडिकल काउंसलिंग कमेटी है उसकी तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो नहीं आई है, uh, लेकिन uh, जो लग रहा है कि काउंसलिंग देरी क्यों हो रही है उस बारे में यदि हम जानें तो जैसा आपको पता है कि अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन है, उस पर फाइनल वर्डिक्ट आना, फाइनल जो उस पर डिसीज़न आना बाकी है, जिस कारण से NEET PG Counselling भी रुकी पड़ी है। NEET PG Counselling 25 अक्टूबर को ही चालू होने वाली थी, लेकिन अभी तक वो होल्ड पे है। और उसके पीछे कारण ये बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जो एक पिटीशन पिटीशन है उस पर डिसीजन आना अभी बाकी है, जिसमें कि जो इस साल से All India Quota में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने EWS को और जो OBC को जो रिजर्वेशन दिया है इस बार, OBC को 27% और EWS को जो 10% जो रिजर्वेशन की बात कही गई थी गवर्नमेंट की तरफ से, उसके अगेंस्ट में एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, अभी उस पर डिसीजन आना बाकी है। हालांकि उस पर डिसीजन सिक्सटीन्थ को ही उसकी हियरिंग थे, सिक्सटीन्थ को डिसीजन आने के चांसेस थे और सब लोग ये कयास लगा रहे थे कि सिक्सटीन्थ नवंबर के बाद कभी भी काउंसलिंग के नोटिफिकेशंस आ जाएंगी, लेकिन सिक्सटीन नवंबर के बाद में हुआ क्या है कि उसको सुप्रीम कोर्ट में उस पिटीशन पर जो हियरिंग थी वो डिफर हो गई, वो अब ट्वेंटी थर्ड नवंबर को होगी और ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर के बाद में होपफुली यदि सब कुछ सही रहता है तो शायद ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी थर्ड को या ट्वेंटी फोर्थ को ही इस पर फाइनल जो वर्डिक्ट है, फाइनल जो उनका जो डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट की, वो आ जाएगी, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट आगे के रोड मैप तय करेगी ये रिजर्वेशन को लेकर कि रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए। सो बहरहाल जो लग रहा है कि अभी जो ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक तो MCC की काउंसलिंग की नोटिफिकेशन आने के कोई चांसेस नहीं है। होपफुली 24 के बाद कभी भी 25 को 26 को कभी भी नोटिफिकेशन उनकी आ जाए, प्रोसेस वो चालू कर दें। इसलिए मेरे आपसे सजेशन होगा सब लोगों को कि आप लोग MCC की जो वेबसाइट है M C C dot N I C dot in, उस पर आप रेगुलरली विजिट करते रहें, उनके नोटिफिकेशन सेक्शन को आप देखते रहें, उसमें कोई अपडेट है या नहीं है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि ऐसा नहीं कि हम All India Quota की काउंसलिंग का वेट करते रहें, MCC Counselling की का वेट करते रहें और हम अपने स्टेट काउंसलिंग पे नज़र हटा लें, क्योंकि इसी बीच में जो डेवलपमेंट अभी हुई है पिछले दो तीन दिनों, पिछले I mean एक हफ्ते में, कि कुछ स्टेट्स ने अपनी काउंसलिंग प्रोसेस चालू भी कर दी है। फॉर एग्जांपल यदि आप देखें तो पंजाब की काउंसलिंग प्रोसेस चालू हो चुकी है, उसकी नोटिफिकेशन आ चुकी है और फॉर्म्स भरे जा रहे हैं, ट्वेंटी एट तक उसके डेट्स हैं।
गुजरात के भी चालू हो चुके हैं, गुजरात के भी सेवनटीन्थ नवंबर से ही चालू हुए हैं और वो भी twenty eight, twenty eight, twenty nine को वो ख़त्म हो रहे हैं। इसके अलावा पहले भी आपने पता होगा कि पौंडीचेरी और अरुणाचल प्रदेश ऐसे कई स्टेट्स हैं जहाँ पे कि प्रोसेस चालू हो चुकी है। तो आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप अपने रिस्पेक्टिव स्टेट्स जहाँ जहाँ भी आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है आप उस पर नज़र बना के रखें और यदि स्टेट काउंसलिंग की जो नोटिफिकेशन आ रही है, जो उसके रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चालू हो रही है, उसमें आप अप्लाई करें, आप उसमें प्रोसेस में पार्टिसिपेट करें। केरला का तो आपको पता है काफ़ी पहले ही फॉर्म भरे जा चुके हैं और केरला काउंसलिंग में जो नीट के स्कोर कार्ड सबमिशन का जो अपलोड करने की बात है वो भी चालू हो गई है, तो उस पर भी आप नज़र बना के रखें। जो बच्चे केरला में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, केरला के फॉर्म जो भर चुके हैं, वो अपने नीट के स्कोर कार्ड को अपलोड कर दें अपने उस, उस, उस वेबसाइट पर। तो सारी जो वेबसाइट्स हैं उसके लिंक इसके डिस्क्रिप्शन, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप उस पर ध्यान रखें। इसके अलावा यदि काउंसलिंग से रिलेटेड या तो स्टेट काउंसलिंग हो या Central Counselling हो या फिर इसके अलावा कोई MBBS एडमिशन से रिलेटेड इंडिया या इंडिया के बाहर अब्रॉड में कोई क्वेरी है, आपकी कोई भी कंफ्यूजन है, क्वेरी है, कोई भी आपके सवाल हैं, आप प्लीज़ नीचे दिए हुए नंबर जो MEDICAL MANTRA की जो काउंसलिंग टीम की नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हैं, आप जानकारी ले सकते हैं। तो आपने जिन बच्चों ने, जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक MEDICAL MANTRA के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जो भी अपडेट होगा काउंसलिंग से रिलेटेड या एडमिशन से रिलेटेड या कुछ भी और जो रिलेटेड फील्ड में जो अपडेट्स होंगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आपको दी जाएगी। तो thank you for watching this video and फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वंस अगेन।